अरे किश्णा दोस्तों आपका स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल गौर्मेंट जो अपडेट्स में जहां में लेकर आया हूँ डिपार्टमेंट ओफ एटोमिक एनरजी जिसके अंदर बार्क के अंदर यहां पर चार हजार से ज़्यादा वेकेंशिय में देखने को मिलेगी यह जो वेकेंशिय है दोस्तों पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें 3800 वेकेंशिय आने वाली थी यह वही वेकेंशिय है जो की बार्क की तरफ से आई है जहां पर बार्क बाबा एटोमिक रिसर्स सेंटर जो की डिपार्टमेंट ओफ एटोमिक एनरजी हो चुका है जिसकी क्लोजिंञ डेट जो है यहां पर इसमें डोजार तेईस रहने वाली है शांग राट बारा बज़े तक डार्क रिकूबरमेंट की बात कला है तो यहां पर टेकनिकल ऑफिचर साइंटिफिक आसिस्टेंट बी टेकनिशन बी की यहां पर पोस्ट होने व वाली है यह तीनों ग्रूप ए बी और सी के अंतर गद आती है जिनका पेस्केल दिये रखा है फिर ट्रेंडिंग स्कीम स्टाइप अंट्री ट्रेंडिंग की बात कर लेते तो यहां पर केटेगरी वन और केटेगरी टू के अंदर बारा सो सोला और उनती सो चेहालिस पोस्ट के लिए हमको M.E.C. B.E.B.T.E.K. यह वाले अप्लाइ कर सकते हैं तो यहां पर जो है बायो साइंस, लाइफ शाइंस, बायो केमेस्ट्री, माइक्रो बायो जी, केमेस्ट्री, फीजिक्स, आर्किटेक्चर, चेमिकल, सीविल, कम्प्यूटर साइंस, ड्रीलिंग, इलेक्र इलएक्ट्रिकल एन इलेक्ट्रोनिक्स इंस्टूमेंटेशन मेकल मैटल जिनलर्जी वाले एपलाई कर सकते हैं यहां पर देख सकते हम इनके लिए इफ्रेंट इफ्रेंट भीके सिदे र्किया जहां पर हमको मिनिमम सिक्ष्टी पर्सेंट मांक्स बीए बीटे किuffy decid पी डव बीडी के एडीडेट के लिए अलग अलग वेकेंशी सोगते हैं अब फूड एन टक्नलोजी वोम साइंस हो न्यूटरिशन बॉइलर अटेंडेंट वालेप्लाई कर सकते है या पर फूड साइंस के लिए साथ और boiler attendant के लिए choice vacancy है जो कि BSC हुए second class SSC plus वाले apply कर सकते हैं category one में यहाँ पर stipendry training की vacancy होने वाली जिसमें biochemistry biology chemistry physics computer science agriculture horticulture chemical electrical electronics electronics mechanical metallurgy automobile वाले apply कर सकते हैं जिन के लिए यहां पर पोस्टे हमें दे रखिये यहां पर BSC और diploma वाले जो है वो apply कर सकते हैं उसके बाद में यहां पर reservation दे रखा है PWBD candidates के लिए इसके बाद category two में बात कर लेते हैं तो category two में stipendry training के लिए आई टी आई वाले apply कर सकते हैं जिसमें feeder turner welder mechanic electrician electronic and mechanics वाले apply कर सकते हैं जहां पर SSC और जो आई टी आई है वह साथ परसेंट से इदिक परसेंटेज मांगे गए हैं इसके बाद physical standards की बाद कर लेज़ फिजीकल स्टेंडर्स में यहां से एक सो साथ सेंटिमेटर से ज्यादा हाइट और 45.5 केजी से ज्यादा वेट होना चाहिए एज लिमिट की बात कर लेते हैं यहां पर टेक्निकल ओफिसर सी की अठारह से 35 scientific assistant बी की अठारह से 30 technician बी की अठारह से 25 के बीच में एज होने चाहिए training scheme में यहां पर चाहिए training scheme में यहां पर category वन स्टाइप अंड्री टेनिंग और category टू स्टाइप अंड्री टेनिंग में उननीस से चोईस और अठारह से 22 वर्स के बीच में उमर होना ही चाहिए फिर एज रिलक्सेशन यहां पर ओबी सी से स्टी के लिए तीन पांच और दस साल का एज रिलक्सेशन दे रखा है तो एपलाइ करने के लिए हमको इनकी वैबसाइट www.stpp.park.online की वैबसाइट पर जाना है और वहाँ पर जाके हमें रेजिस्टर कर देना है रेजिस्टर करने के बाद हम फॉर्म आगे बार सकते हैं इसके बाद फीस की बात कर लेते तो टेक्निकल आफिसर की यहां पर 500 रुपे फीस रखी गई है साइन्टिफिक असिस्टेंट बी की डेड़ सो और टेक्निशन बी की सो और फीस रखी गई है स्टाइब बंडरी ट्रेनी केटेगरी वन की एक सो पचास और केटेगरी टू की सो और फीस रखी गई है यहां पर SCST PWD और महिला केंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं है य अगरे ता एक जोब एलट जो की बार्क डिपार्टमेंट ओफ एटोमिक एनरजी की तरफ से आया था जहां पत चार हजार से अधिक वेकेंशिय में देखनों को मिल रही है तो इसी तरह से अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आप लोग आने वाली वी अगरे गष्मा